बॉड बॉर्णिंग माय दियर स्टुडेंट्स आज का मेरा टॉपिक है एरर हमने प्रिविएस वीडियो लेक्चर में देखा था वाट इस डामेशनल फॉर्मेला हमने डीटेल में देखा कैसे कोई भी फिजिकल कॉंटिटी को मास लेंथ और टाइम के टम में रिप्रेजन क करते हैं एंड उसकी हिसाब से कैसे कोई भी फिजिकल कॉंटिटी को एक्सप्रेस कर सकते हैं और यह सेट डिफरेंट यूसेजिस तो आज का जो हमारा टॉपिक है एट इस एरर वेरी इंट्रेस्टिंग टॉपिक माय दियर स्टूडेंट्स एरर है क्या इस सीधा से बाद ह कोई भी मैं प्रैक्टिकल एक्सप्रेमेंट करूंगा तो ऐसा तो है नहीं कि एकदम पर्फेक्ट करूंगा थोड़ी बहुत एरर तो उसमें आने ही वाला है राइट वो जो एरर आती है उसको फिजिक्स के डब में कैसे रिप्रिजन किया जाए तो फिजिक्स के डब में एरर को हम बोलेंगे और difference in true value and measured value of quantity is called error वापस समझेगा difference in true value and measured value of quantity is called error true value मतलब यह जो हम पहले से value जानते है उसको true value बोलेंगे और measured value मतलब हम जो practical x-men की उपर से value लेकर आये है according to that what we call measured value तो यहाँ पे आप देख सकते हो true value of gravitational acceleration that we know 9.8 meter per second square and suppose आप में से कोई तीन जरो ने practical explain करा है और उन लोगों को measured value मिला है g is equal to 9.5 कोई दूसरे को मिला है 9.2 कोई तीसरे को मिला है 9.7 तो आप easily देख सकते हो that the difference between 9.8 and 9.5 will be 0.3 right okay यहाँ पे difference between 9.8 9.2 will be 0.6 the difference between 9.8 9.7 is 0.1 okay तो आप लोग देख सकते हो कि यह जो value है उसमें इतना जो difference आ रहा है guys so that difference what we call is an error मदलब difference in true value and measured value of quantity is called error तो यहाँ पे true value मेरा 9.8 है measured value तीन practical करे 9.5 मिला दूसरे में 9.2 मिला एक में 9.7 मिला हमने difference निखाला पहले वाले में difference 0.3 मिला यह वाले में 0.6 मिला 9.7 मिला तो हम यह बोल सकते है guys 0.1 जो difference है that value is most accurate value okay मतलब इसमें खाली 0.1 का ही गया पा रहा है than the true value so that's why we can say जो यह बंदे ने explain करा है उसको हम सबसे अच्छा यहाँ पे बोल सकते है so guys error is nothing but difference in true value and the measured value of quantity और इसमें और भी आगे detail में हमें देखना है सबसे पहले it is classified between three types error के अंदर होता है सबसे पहला systematic error दूसरा होता है random error तीसरा होता है gross error okay again mainly we classified errors between systematic error, random error, gross error अब यह सारी चीज़े होती क्या है actually how we can deal with how we can rectify that will show in our next video lecture thank you very much yeah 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 झाल झाल